एक बड़ी सुन्दर कथा याद आई भागवत में है एक बार ब्रह्मा जी के पास नारजी पहुँचे नारजी ब्रह्मा जी के पुत्र है मानसिक पुत्र सरश्टी के प्रारम में ब्रह्मा जी ने मानसिक पुत्र पैदा किये थे चत्रकुमार, चारकुमार, नारजीर, दस महाजन, इत्यादी रिशीर यह सम्मानसिक पुत्र, शत्रुपा और मनु से जो संताने पैदा हुई, यह मैथन क्रिया से पैदा हुई इससे पहले ब्रह्माजी ने काफी चेश्टा की संसार को फुल फिल करने की भर देनी की संतानों से, मानसिक रूप से, लेकिन उससे असंबव रहा, हो नहीं सका कुछ, कुछ पैदा हुई, ज्यादा नहीं तो फिर महाजन है, उन्होंने स्रश्टी को आगे बढ़ाया, बच्चे पैदा किये लिए प्रथम जो मैतुन क्रिया से संतान पैदा हुई, वो मनु और सत्रूपा से हुई देहुती मनु और सत्रूपा की बेटी थी, जो मैतुन क्रिया से उत्पन हुई और भी दक्ष महाराज के पुत्र हुए, दक्ष महाराज से बहुत संताने उत्पन हुई, शंकर भगवान से, ऐसे सरश्टी के महाजनों से संताने आगे चली, देहुती मा था, कपिल देभवान जो 24 अवतारों में एक अवतार गिने जाते हैं, उनकी मा है, वो सत्रूपा और मनु की बेटी है भागवत्तम में इसका वर्णन है कि मनु और शत्रूपा से मैथुन की रिया करने से, ये जो हम लोग सब आगे, आए, मैथुन की रिया प्रारंब हुई, और बच्चे पैदा होने लगे, इससे पहले ब्रह्मा जी मानसिक रूप से, पुत्र, और जो भी कुछ पुत्रिया अपने मन से पैदा कर देते हैं, चुटकी बजा के, चत्रुकुमार ब्रह्मा, नारज जी एक बार ब्रह्मा जी के पास चले गए, और कहने लगे, पिता शरी, आप तो सदे ध्यान में मगन रहते हैं, मैं प्रत्वी लोग पे गया था, वह मैंने एक बड़ा आश्चरी दे मैंने देखा कि प्रत्वी लोग पर एक द्वार का पुरी है, जो समुद्र के बीचों बीच बसी हुई, सुर्ण द्वार का है, सोनी की बनी हुई, उसमें ये योगी पुरुस रहते हैं, कृष्ण नाम के, उन्होंने 16108 रानिया रख रखी हैं, ब्रह्मा जी कहते हैं, त उत्रकेतु थे, उनके एक करोर रानिया थी, तो ये कौन सी आज़ श्री की बात है, अगर कृष्ण नाम के योगी पुरुस ने 16108 रानिया रख रख की हैं, नारे जी ने कहा, नहीं पिता श्री, बात ये नहीं है, बात कुछ और है, क्या है, फिर नारे बोलो ना, पिता श्री मैंने छुपके छुपके देखा, कि वो 16108 रानियों के साथ में, वो योगी कृष्ण, 16108 जगे प्रगट होता है, और एक ही समय में, और अलगर मुद्राओं में, किसी रानी के हाथ से भोजन कर रहा है, किसी रानी के साथ में बैठा है, किसी रानी को आलिंगन कर रहा है, किसी रानी की बेनी गूत रहा है, किसी रानी को फूल पकड़ा रहा है, अलगर मुद्राओं में, एक समय में, 16108 कृष्ण बन के प्रगट होते हैं, मैंने ये बड़ा आश्चरी देखा, मैंने तो कानों से सुना भी नहीं है, ऐसा आश् कि मेरे ब्रह्मांड का सबसे स्रेष्ट योगी अपने शरीर को और हाट जगे विवाजित कर सकता है, यानि एक साथ नौ सरीर में प्रगट हो सकता है, एक स्रेष्ट ग्रेट योगी, ग्रेट मिश्टिक, लेकिन तुम कह रहे हैं, ये बात तो कोई योगी पुरुस नहीं क कर सकता है, तो हाँ, स्रेष्ट नारायन ये कारिये कर सकता है, तुमने तो मुझे भ्रह्म में डाल दिया, क्या वो नारायन तो नहीं है, लेकिन ठीक है, मैं इसकी परिक्षा लूँगा, मैं तुमारी बात सुनकर के ब्रह्मित हो गया हूँ, मुझे खुद जाना और ब्रह्मा जी द्वारे का मा आई, चत्रमु की ब्रह्मा, हमारे ब्रह्मांड के, और द्वारपाल को बोलेगी, भाईया, द्वार का धिश के दर्शन करने आया हूँ, जाकर बोलो, कि तुमारे दर्शन करने, तुमको मिलने के लिए ब्रह्मा आया है, मैं वो योगी तो दर्शिन सब्ध को अठा दीजिए दौार पार ने कहा कि ठीक है मैं जाकर कि दौार कादीश को सुचना देता हूं कि आप मिलने आये हैं दौार कादीश की जय हो क्या बात प्रहरी भगवान आप से मिलने के लिए ब्रभमा जी आये हैं दरवाजे पे खड़े हैं कौन से ब्रह्मा हैं दास का अपराद क्षमा करें मैं ये तो पूछना भूल गया कि आप कौन से ब्रह्मा हैं जाओ पूछ कर आओ तो द्वारपाल ने आके ब्रह्मा जी को पूछा कि द्वार का धीश पूछ रहे हैं कि आप कौन से ब्रमा हैं तो ब्रमाजी को बड़ा गुसा आया क्रोदित हो गए क्या कौन से ब्रमा है क्या मेरे अलावा कोई और भी ब्रमा है अरे इस द्वार्पालों की तो अकल ऐसी छोटी होती है ठीक है इधर आओ जाकर द्वार कादीश को बोलो कि सनत कुमार, चत्र कुमारों के पिता श्री चत्र मुखी ब्रह्मा आए ठीक है द्वार पाल ने जाके बोला कि भगवान चत्र मुखी ब्रह्मा आए चत्र कुमारों के पिता श्री ओओ, उन्हें सम्मानपूरों के अंदर लाओ भगवान का ब्योहार परम ब्योहार है, परमेश्वरे उनका ब्योहार भी परम है ओ, उन्होंने ब्योहार किया ब्रह्माजी को अंदर बुलाया और खड़े हो गए अपने आसन से हाथ जोड़ करके आईए ब्रह्मा जी आसन ग्रहन कीजिए ब्रह्मा जी तो गुस्से में थे कि आगे पूछा क्यों कि कौन से ब्रह्मा का कि नहीं मैं आसन तब तक ग्रहन नहीं करूँगा मैं आसन जब तक ग्रहन नहीं करूँगा मैं आसन तब तक ग्रहन नहीं करूँगा जब तक तुम मुझे यह नहीं बता दो कि तुमने द्वारपाल से क्यों पूछवाया कि कौन से ब्रह्मा आये है क्या मेरे सिरा कोई और ब्रह्मा भी है भगवायन स्रीकर्षन मुस्करा ऐसे ही मुस्काते हैं मुस्कराने लगे कहने लगे बस ब्रह्मा जी इतनी सी बात के लिए इतने गुस्ता कर रहे हो पूछना ही चाहते हो तो मैं अवश्य बतला दूँगा बहुत यस मैं पूछना ही चाहता हूँ मैं जानना चाहता हूँ कोई और भी ब्रह्मा है बड़ी बेश जिती करते हैं दूसरे की दर्वाजी पाये हो एक कि कौन से ब्रह्मा आए ठीक है ब्रह्मा जी मैं आपको अवश्य इसका जवाब दूँ आ वगवान ने अपना योग हाथ फैलाया हवा में और एक दूसरे ब्रह्मा वा प्रगट होए ये ब्रह्मा की दस मुख थे और अगले एक शन एक ब्रह्मा और प्रगट होए जिनके सौ मुख थे ब्रह्मा को इशारा मिल गया अनम्त ब्रह्मा अन्डो के ब्रह्मा को इशारा मिल गया दूआर का पुरी माहने का ये दिब लिला है मुर्ख कैसे समझेगा मुर्ख लोग कैसे समझेंगे इसको भगवान की दिभी लीला भगवान की भगवान ने निमंत्रित आमंत्रित किया आवान किया तो ब्रह्मा आने लगी तो वह सो मुखवाले ब्रह्मा आए और हजार मुखवाले ब्रह्मा आए और दसजार मुखवाले ब्रह्मा आए और एक लाख मुखवाले ब्रह्मा भी वहाँ आए और दस लाख मुखवाले भी ब्रह्मा वहाँ पर आए और भागत में शुक्दे गुष्वामी जी कह रहे हैं कि एक करोण मुख वाले ब्रह्मा भी वहाँ पर आके उपस्तित हुए और सभी ब्रह्मा अपने अपने पार सदों के साथ हंसों के ऊपर बैठ कर आए और हंसों से उतर कर भगवान की अस्तुति कर रहे हैं गोविन्द हम आधिपुर्श्वम तमा आम भजामी ए गोविन्द आधिपुरुस्त नारैन हम आपका भजन करते हैं यह अनंत ब्रह्माओं को देख करके यह चत्रमु की ब्रह्मा की हालत तो बेकार हो गई गबरा उठे और गिर्गरान लगे और मूर्चित होगे ब्रह्माओं की ब्रह्माओं को जाने का आदेश दिया कोई नहीं है इस समय ब्रह्माओं जी मूर्चित पढ़े हैं चरणों में चत्रमु की ब्रह्माओं ब्रह्माओं ने कहा ब्रह्माओं जी उठो ब्रह्माओं जी गोहुश आया और उठे हाथ जोड़े गिरगराते कापते हुए कि ये क्या ये जो मैंने अभी देखा ये बिभिन ब्रह्मा और हजार लाग करोड़ों मुखों वाले ये क्या सत्त है भगवार ये मेरी आखों का ब्रह्म है ये भी मुझे बतला दीजिए ये सत्त है ब्रह्मा ब्रह्मा जी ये सत्त है ये परम सत्त है ये बहुतिक सरश्टी में बड़े ब्रह्मांड है जहां पर मुझे ब्रह्माओं के आवशक्ता होती है सरश्ट्ति करता चौरा सिला कि यहनी हो रचने वाला ब्रहमा यह ब्रहमांड जिसमें आप रह रहे हैं सबसे छोटा ब्रहमांड है इसमें मुझे चत्रमुकी ब्रहमा की आवश्यक्ता पढ़ती है तो आप हैं बाकि और भी ब्रहमांड है जहांके मुझे हजार मुखुला लाक मुखुला और दस लाक मुखुला और एक करोड मुखुला भी बर्मा चाहिए यह बिस्तार वाले बर्मांट है तो आप इसमें इतना शोक मत करिए मैंने पुछवाया दुआरपाल से वो ठीक ही पुछवाया कि कौन से ब्रह्मा आए कि चत्र मुकिया सो मुकिया जार मुकिया ताब इतने आग बबुला हो गए तो यह ब्रह्मा जी ने बहुत पश्चाताप किया गिड़ड़ाए प्रार्तना कि कि मुझे मेरा अपराज महान अपराज ख्षमा कर दो एक अपराज मैंने आपका जब किया था जब आप पांच वर्ष की अवस्था में बच्छों के बच्छी चराने जाती थे बन के अंदर बिरंदावन में तब मैं आपके बच्छी और ग्वालों को चुरा के ले गया था एक अपराज तो मैंने वो किया था और ये और एक महान अपराज कर बैठ हमें मुझे ख्षमा कर दो और मुझे क्यो ब्रह्मा के पद पर बिठाया है वो रजवणी पद है मुझे तो कोई कही चोटे मोटे घर में या परत्वी लोग पर जन्म दे दो ब्रज के अंदर जन्म दे दो कुछ नीच परिवार में भी जन्म दे दो मैं आपका भजन करूँगा मैं आपसे अलग हो गया हूँ मुझे ब्रह्मा का पद भी नहीं चाहिए भगवान तो सब की इच्छाएं पूर्ण करते हैं ऐसे ब्रह्मा जी की इच्छा पूर्ण की है उन्होंने वो अगली कथा आगे जाती है लेकिन भगवान ने कहा कि ये कलपादो विसरजाय में हो तो ये बार-बार सर्ष्टी होती है प्रला होती है ब्रह्म जोती है अनंत बैकुंट जगत है परमधाम मेरा धाम ने तद भास्यते सूरियों ने शुशां को मैं इनमें नहीं हूँ मैं आलग हूँ इनसे ये सब मेरी रचना है फिर भी मैं इससे आलग हूँ मैं सब प्राणी मात्र के इरदे में हूँ फिर भी मैं उनके अंदर नहीं हूँ परमात्मा सरुप से मेरे अंश एक्सपेंशन पार्टली इंकार्निशन बिश्णू खिरदक्षाई बिश्णू सब प्राणी मात्र के इरदे में है मैं फिर भी अलग हूँ मेरी योग शक्ति तो देख अर्जुन मेरा योगम एश्वर्यम योग का एश्वर्य तो देख अर्जुन अवजारंती माम मूड़ा मानुसिं तनुम आशिर्तम परंभावम एजानंतो मंभूत महेश्वरम ये मुर्ख लोग नहीं जानते जब मैं कि ये मेरा जो शरीर है ये लगता तो मनुश जैसा है कि मैं मनुश जैसे शरीर में रहता हूँ जैसा शरीर मैं मनुश है मैंने मनुश को भी ऐसा शरीर दिया जो मेरा खुद का शरीर है फिर भी ये लोग मुझसे नफरत करते हैं मुझे नकारते हैं मुझे नहीं जाननी की कोशिश करते इतनी मूर्चा में जीवन जीते हैं अवजानन्ती माम मूढा मानों से इंतनु नासिर तम क्योंकि मैं मनुष्य जैसे शरीर में मैं भी रहता हूँ मेरी सुप्रीम कॉंशिसनेस कोई है संसार में जिसकी बावना परम बावना हो सुप्रीम कॉंशिसनेस या कॉंशिसनेस लोग तो कॉंशिसनेस में भी नहीं हैं अनकॉंशिस जीवन जी रहे हैं मूर्चा में जीवन जी रहे हैं फिर सुप्रीम कॉंशिसनेस कैसे हो सकते हैं सुपर कॉंशियस्नेस भी नहीं है सुपर कॉंशियस्नेस में भी परमात्मा विश्नु आते है शिर्दक्षाई विश्नु गर्वदक्षाई विश्नु माहा विश्नु ब्रह्मा जी ने अस्तुति की है वहगवान की यच्चक्षूर एस सविता सकल ग्रेहनम राजा समस्त सुर्मूरुतीर अशेश तेजव। यश्च आज्या ध्रमती संभित काल चक्रों गोविंदमादि पुर्शं तम आहाम भयामी। यह चक्षूर एस यह यूनिवर्सल भगवान का विराथ सरूप है। यह औरिजिनल सरूप नहीं है, मानुसम सरीर नहीं है। बेक्तिकत रूप नहीं है। यह यूनिवर्सल फाउव है भगवान की। क्योंकि इसके अंदर भी तो भगवान बिश्नु बैठे हैं। जैसे आपका शरीर है, उसके अंदर आप खुद बैठे हैं। आपके आत्मा के अंदर भी परमातना है। यह भी भगवान का ही चेत्र है। यहां भी भगवान है। तब भी यूनिवर्सल फाउम। भगवान की जो सूरिया है। ये मेरा एक नेत्र है इस विराक रूप के अंदर इस सूरिय के सामने सारे देवता लोग सुर्मूर्तीर अशिश देजाओं देवता लोग भी फीके पढ़ जाते हैं चंदर तारे सब फीके पढ़ जाते हैं ये सारे ग्रह ब्रस्पती, शनी, बुद्ध, मंगल इत्यादी सब ठीके पढ़ जाते हैं निश्टेज हो जाते हैं ये मेरा एक नेत्र मात्र है यूनिवर्सल फॉम में ऐसे अनंत यूनिवर्सल शरीर है बहगवान के विराठ स्वरूप इनमा अनंत चक्षू है बहगवान के भगवान कहते हैं कि यह ब्रह्मा जी अस्तुति करते हैं कि हे गोविंद आपके यह विराज़ सरुप के चक्षु सूर्य के सामनी सारे देवता फीके पढ़ जाते हैं सारे घ्रै नक्षत्र फीके पढ़ जाते हैं यचक्षुर एस सविता सकल ग्रह्मम राजा समस्त सारे राजा ब्रह्मा अंडों की सब फीके पढ़ जाते हैं राजा समस्त सुर्मूर्तीर अशेश तेज़ यश आज्या भ्रह्मती संब्रित काल चक्रो और इसमें वास करे भगवान विश्व के आज्या से सारा काल चक्र गूम रहा है सारा यूनिवर्स गूम रहा है सुचारू रूप से हम जिन्दा है हमारा प्लानेट जिन्दा है उनकी इच्छा से सम्ब्रित सर्वेंट की तरह कारी कर रहा है सारा ब्रह्मा अपनी इस्थिती में रह करके यच्यक्षूर एस सविता सकल ग्रेहनम राजासमस्त सुर्मूरतीर अशेशुते जाओ यश्याज्या भ्रमती संभृत कला चक्रो गोविंदमादि पुर्शं तम आहाम भजामि ये गोविद हम आपके हस्तुति करते हैं आपको बस्ते हैं ब्रह्मा कह रहे हैं मेरी सुप्रीम कॉंशेशनेस को मेरी परमभावना को ये मूर्ख लोग ये मूर्चित लोग ये अग्यानी लोग नहीं जानते हैं कि मैं कौन हूँ मैं भी मनुष्य जैसे शरीर में रहता हूँ दो ही सुन्दर मेरे हाथ हैं दो पेर हैं दो नेत्र हैं शीज़ पर मोर मुखट है हातों में मुरली है जिस मैक्सिकन लोग मुरली बजाते हैं और भी अनेक मुरली बजाते हैं उनके हाथ में भी मुरली है उनके भी हाथों में दस उंगलिया हैं पाओं में दस उंगलिया हैं सेम डिक्टो कौपी मनुष्ट का शरीर है उनका अपनी शरीर के जैसा ही ये मनुष्ट को शरीर दिया खुश हो करके ये चौरा सिलाक यौनियों में होकर के निकल रहे हैं अब इनको एक मेरा जहसा शरीर में प्रदान करूँ तो मुर्क लोग इस बात को नहीं पैचानते हैं और कहते हैं कि अरे ये कोई राजा के पुत्र होगा ये कोई योगी पुरुष होगा हम क्यों पूजा करें हम क्यों उनका नाम जब करें आये चले गए कितने आये हैं कितने चले गए राम हुआ लच्वन हुआ कृषन हुआ बर राम ये सब राजाओं के बेटे रहे होंगे ये कोई महान पुरुष रहे होंगे अच्छे काम किये होंगे ये बगवान कृष्टन के वाकियों को मूर्ख लोग नहीं जानते कि बगवान क्या कह रहे हैं और बहुत से कहेंगे कि नहीं वो निराकार है बहुत से नहीं तुम निराकार का बजन करो तुम देवताओं का बजन पूजन करो वो मना नहीं कर रहे तुम बूत पेतों का पूजन करो भगवान मना नहीं कर रहे लिए भगवान के वानी को भी तलवार लेके काट देने वाले मूर खुलो तैयार है फिर कहते हैं कि हमने गीता पे भाष्ट लिखा है गीता पे गीता की हमने कॉमेंट्री दी है हम फिलोसफर हैं हम डिग्री हॉल्डर हैं कितने खिताब हमने जीते हैं हम विद्वान हैं शास्त्रार्त शास्त्रों के हम इलाइटेंड हैं प्रकाश्मान हो गए हैं हज्जार अला को हमारे शिष्षे अब हम गीता पे कॉमेंट्री लिखेंगे गुरुजी की कॉमेंट्री जूटे गुरुओं की आडमबरियों की मूर्कों की मूर्चतों की ऐसे लोगों की वैक्षाओं की वैल्यू नहीं बलकि परिजन हो गीता के अंदर भवान ने कितने सरलिदे से सभी बात कही हैं हम सब से अर्जुन के माट्यम से कि मूर्चित लोग मेरी परमभावना को नहीं मैं परमेश्वर हूँ परमभावना परमेश्वर के पास होती है और उस परमेश्वर से मिलना है तो उस भक्त को भी शुदॐत्म भावना पर जाना पड़ता है तब कहीं मिल पाता है परमधाम में जाने वाले की भावना भी परम होनी चाहिए इतना उचा लेबल होना चाहिए तब वहां पहुँच पाता है बगवान के इस्तान को तो कोई नहीं ले सकता इन बगवान के चरणों में तो बैठ सकता है बगवान को आलिंगन तो कर सकता है बगवान से बारतालब तो कर सकता है बगवान को जल अर्पन तो कर सकता है कर सकता है लिए मूर्चित लोग कैसे करेंगे वो तो जानते ही नहीं अपने आपको भी कि हम कौन है अपने आपको जान जाए है तुझे चैतन मा प्रूजीन कहा कि जीवरों स्वरूप है नित्य कृष्ण दास इस जीव का स्वरूप नित्य कर्ष्ण का दास बने रहने में है इसका यह असली स्वरूप है और हम देखते हैं अपने रूप को सीशे में कि हम यह हैं बड़े रूप वाने, ऐसी हमारी मूचे हैं, ऐसी दाड़ियां हैं, चोड़े कान हैं, ये रूप नहीं हैं आपका, आप सोचेंगी हमारा रूप है, नहीं, ये तो शरीर का रूप है, आप शरीर नहीं हैं, आप आत्मा हैं, आपका स्वरूप तो सच्चिदावंद हैं, और सदेव कृष्ण का दास बना रहना आपका स्वरूप है इससे अन्यता नहीं फिर बड़ी-बड़ी डिगनिया लो फिलोस्पर बनो यह मनो वैज्ञानी बनो इससे भगवान समझ में नहीं आते नहीं उनके शास्त्रों पर सरद्दा होनी चाहिए उनकी वानी में सरद्दा हो नहीं चाहिए यह भागुद्गीता एज इट इस पांच जार तीन सो अरस पहले बगवान की मुखारविन से निकली वह आज चली आ रही है यह इस लोग जैसे थे वैसे के वैसे हैं एक शब्द भी इदर से उदर हो नहीं सकता करक्ष है क्योंकि कंठस्त है हज्जारों लाखों बगवान की भक्तों की कंठस्त है इसमें चेंजें नहीं कर सकता कोई गड़बर नहीं कर सकता बदमास आदमी यह एजिटिज है दौबान कहे रहें क्या अवजानंति मामूडा मानुसिं तनुम आशिर्तं परंभावन अजानंतो ममभूत महिश्वरम मेरा ये श्री विग्र है शरीर जिसमें मैं द्वापर में भी था ये महा इश्वर का शरीर है ये बहुत इक शरीर नहीं है बगवायन स्री कृष्ण ये शुदा के आंगन में थे ये द्वार का दीश थे तो उनका शरीर हमारा जैसा नहीं था लगता तो हमारा जैसा था मनुष्य का शरीर जैसा लेन उनका शरीव इग्रह हमेशा इस्प्रिच्छल होता है आध्यात्मिक होता है इसलिए वो सदेव 16 वरस कही अवस्था में नजर आते थे द्वार का धीश बन करके 125 वरस तक रहे बाल लेलाएं भी करी वो शरीर के अंदर तो बड़े क्वालिटी जैसे गुण है वो तो किसी भी रूप में रूप बना ले हो शरीर आध्यात्मिक शरीर हो इस्प्रिच्छल बाड़ी है पस ब्लड बॉंस का नहीं है लगता है ऐसा है कि हमारे जैसा ही है नंद देवकी के पुत्र बने नंद के घर पलते हैं बेदों के रिशियों ने कृष्णा बताए हैं वो ही शाम सुन्दर का नहीं आख कहाए हैं गोविंद तेरी जैजै गोपाल तेरी जैजै हे बाके भी हारी नंद लाल तेरी जैजै गोविंद तेरी जैजै गोपाल तेरी जैजै इस प्रकार से भगवान नी अरजुन को कहा कि मुर्चित लो मुझे नहीं पहचानते क्योंकि मैं इनके जैसे इस शरीर में मनुष जैसे शरीर में ही रहता हूँ मेरा शरीर मेरा औरिजिनल रूप गौले का है और मनुष का शरीर है ये भगवान का स्पीच और शरीर है और परम रूप वान है उनके रूप से किसी का रूप नहीं मिलता है उनके नेत्रों से किसी के नेत्र नहीं मिलते है उनके रंग से भी किसी का रंग उनके शरीर के अंग प्रतंग और रंग ये बड़े अदूद है इसलिए उनको यहाँ भी द्वापर में भी जो कोई भी देखता था वो मोहित हो जाता था उनकी तरफ बक्ती भावना से इर्शा जलने से देखते थे उनके विरोधी हो जाते थे जरासंद, शेशुपाल, दंत्वक्र, कंस, इत्यार जिन्हों ने उनके रूप के दर्शन की हैं, वो बड़े भावगशा लिए उनका जन्म सफल हो गया, वो उनके धाम किवास ही बन गए और जो झाहिटे से घौी जाए सूपझका।